आपको जानना चाहिए कि आज जग साब का आफरे गुन था, रिटाइर्मेंट था तीसरी बात ये थी कि उन्होंने 17 जैन्वरी को डिस्ट्रिक मेजिस्टेट को रिसीवर अपांट किया तीसरी बात ये है कि आज जुनों जो फैसला लिया है वो तो पूरे केस को डिसाइड कर दिया उन्होंने नमस्कार आज की बात में आपको जानना चाहिए कि आज जग साब का आफरे गुन था, रिटाइर्मेंट था तीसरी बात ये थी कि उन्होंने 17 जैन्वरी को डिस्ट्रिक मेजिस्टेट को रिसीवर अपांट किया तीसरी बात ये है कि आज जुनों जो फैसला लिया है वो तो पूरे केस को डिसाइड कर दिया उन्होंने अन्हें आपने एक तो कितने 93 के बाद से अब तक खुद कह रहे हैं कि वहाँ पर कुछ नहीं हो रहा था अब मस्जिद के तैखाने को आप दे रहे तो पिर आपने तो पुरा किसी डिसाइड कर दिया तो कितने साल हो गए 93 से आप 30 साल हो गए और उसमें मूरतिया कहा है कि कैसे मालों उनको तो ये प्लेसिज और वर्षिप आइक का वाइलेशन है भई 30 साल में 30 साल के बाद आप ये काम की जाद़ दे रहे हैं तो उनका तो एक काम था कि आप उनको 30 दिन का टाइम देते है पील के लिए आप कहते हैं कि साथ दिन में पूरा निकाल दो ग्रिल्स निकाल दो और आप जाद देगी तो ये सरासर गलत फैसला है और आखरी बात ये है कि नरेंदर मोडी की सरकार जब तक अपनी खामोशी को तोड़ेगी नहीं और साफ तोर पर ये कहेगी नहीं कि हम प्लेस दो वर्शिप आक के ओपर स्टैंड बाई करते हैं ये पूरे तनाज़े चलते रहेंगे और मैं फिर से कह रहा हूँ कि जब बादरी मस्जिद का टाइटल सुट का जज्जमेंट आ रहा था मैंने जिस अक्रिहेंशन का इज़ार किया था कि वो फैसला यगीनन सुप्रीम कोट हमर आफली कोट हम इजब करते हैं और फेज की रुनियाद पर आने से ये तमान चीज़ें खुल रही है और उस सुप्रीम कोट के फैसले में प्लेसिज अवर्शिप आइक को बेसिक स्टेक्चर का हिस्सा खरार भी आ गया था तो फिर ये लोगर कोट सुन क्यों नहीं रहें और केंदर सरकार क्यों नहीं बोल रही है अब देखना ये है कि अब इंतजानिया कमेटी शायद अलाबाद हाई कोट में अब इस जज़्म के गलत फैसले कर अपील करेगी अब नहीं मालूं क्या फैसला गागा मार फट्रा जन्वरी को एक बात करेते हैं कि रिसीवर को बोलते हैं ये करद्वा आखरी दिन आपके खिर उनके अख्तियार है उसको कोई रोक नहीं सकता मैं आपके वीवर्स के समझने के लिए कह रहा हूँ और प्लेज वर्शुप पाक का मतलब क्या है तीस साल से कुछ नहीं हो रहा है आप उनको तीस दिन नहीं देते हैं ये चीज़े हैं च्छे डिसमबर दूबारा हो सकता है इच्छे डिसमबर दूबारा हो सकता है रात को आद बजे